तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच बेस्ट स्मार्टफोन्स के बारे में जिन्हें आप 35,000 के प्राइस टैग पे खरीद पाएंगे। तो आपकी रिक्वायरमेंट चाहे एक अच्छा कैमरा हो या फिर अच्छा डिस्प्ले हो या फिर अच्छा परफॉर्मेंस हो, हमने सब कुछ कवर करने की कोशिश करी है। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो शुरुआत करते हैं एक ऐसे स्मार्टफोन से जिसमें हमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है और स्पेशली गेमर्स को ये फोन काफ़ी पसंद आएगा। हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है iQOO की तरफ से 9 SE। इस फोन में आपको 6.62 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसमें आपको एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। बात करें परफॉर्मेंस की, जो कि इसमें हमें काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। इसमें हमें स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसका ऑन टू बेंचमार्क स्कोर है एट लाख थर्टी सेवन थाउजेंड। तो गेमिंग स्मार्टफोन में आप काफी अच्छे से कर पाएंगे। इसके साथ ही इसमें आपको फोर डी गेम वाइब्रेशन देखने को मिल जाती है, जो कि गेमिंग के एक्सपीरियंस को और बेहतर बनाती है। बढ़ते हैं इस फोन के कैमरा की तरफ, तो ये इकलौती चीज है जिस फोन में ये लैक करता है। इस फोन के रियर में आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है। इसमें आपको सोनी का M X five nine eight sensor देखने को मिल जाता है। तो आज की डेट में आपको 25,000 के प्राइस टैग में भी I M X seven double six sensor देखने को मिल जाता है। और साथ ही इस फोन के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। 4500 एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 39 मिनट इस फोन को फुल चार्ज करने में। इसके साथ ही स्मार्टफोन में आपको आठ फाइव जी बैंड देखने को मिल जाते हैं, स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाता है। और फाइनली बात करें प्राइस की, तो करंटली स्मार्टफोन को आप 31,000 में खरीद पाएंगे। अब बढ़ते हैं हमारे लिए इसके चौथे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ, और इसमें आपको रियर और फ्रंट कैमरा दोनों ही काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। और हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है वीवो की तरफ से V27 Pro। इस फोन में आपको 6.78 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही इस फोन के रियर में आपको कलर चेंजिंग ग्लास देखने को मिलता है। तो डिजाइन के मामले में ये स्मार्टफोन काफी अच्छा है। इस फोन में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 8200 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसका ऑन टू बेंचमार्क स्कोर है एट लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड और ये स्नैपड्रैगन एट प्लस जेन वन के इक्विवेलेंट है। तो परफॉर्मेंस के मामले में भी स्मार्टफोन में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। बात करें कैमरा की, तो इस फोन के रियर में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है। ये आता है OIS के सपोर्ट के साथ, और फ्रंट में भी आपको 50 मेगापिक्सल का ही सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इन दोनों से आप 4K वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे। इस फोन के रियर में आपको ट्रेडिशनल लाइट देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पे वीवो ने एक सर्कुलर लाइट दी है जिससे आपकी लो लाइट फोटोज काफी बेहतर आती हैं। 4600 एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेते हैं सिर्फ 19 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। मगर स्मार्टफोन में आपको 3.5 जैक देखने को नहीं मिलेगा। और बात करें प्राइस की, तो करंटली स्मार्टफोन का लिस्टेड प्राइस है 38,000 और इस पे आपको 3,000 रुपए का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिलेगा क्रेडिट और डेबिट कार्ड से पेमेंट पे। अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ। इसमें हमें करंटली काफी अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। साथ ही ये स्मार्टफोन काफी बैलेंस फीचर्स के साथ आता है। और हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है OnePlus की तरफ से 10R। इस फोन में आपको 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। मगर ये स्मार्टफोन प्लास्टिक बैक के साथ आता है।
तो डिजाइन के मामले में स्मार्टफोन थोड़ा पीछे इस लिस्ट के बाकी स्मार्टफोन से, और साथ ही स्मार्टफोन में आपको अलर्ट स्लाइडर भी देखने को नहीं मिलता है। बात करें परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको MediaTek Dimensity 8100 Max processor देखने को मिल जाता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है एट लाख सेवन थाउजेंड। इस फोन के रियर में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा। यह आता है सोनी के M X seven double six sensor के साथ, और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप, और इससे आप लगभग हर लाइटिंग कंडीशन में काफी अच्छी फोटोग्राफी कर पाएंगे। 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 32 मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। मगर ये स्मार्टफोन हमें out of the box Android 12 पे देखने को मिलता है। बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन को आप 32,000 में खरीद पाएंगे। और अगर आप स्मार्टफोन को खरीदने का मन बना रहे हैं तो इस स्मार्टफोन के साथ साथ इस लिस्ट के बाकी सभी स्मार्टफोन के बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब बढ़ते हैं एक ऐसे स्मार्टफोन की तरफ जिसमें हमें काफी प्रीमियम डिजाइन देखने को मिल जाता है, साथ ही इसका परफॉर्मेंस भी काफी जबरदस्त है। हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वह है मोटोरोला की तरफ से S30 Pro। इस फोन में आपको 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस 144 हर्ट्ज का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। साथ ही इसमें आपको स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 9,96,000। बात करें कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है। इससे आप 8 के वीडियो ले पाओगे 24 FPS पे, और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 60 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। यहाँ पे आप 4K वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। 4800 mAh की बैटरी देखने को मिलती है 68 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 15 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। और स्मार्टफोन में भी आपको एंड्रॉइड 12 पे बेस्ड यूआई देखने को मिलता है, मगर ये काफी क्लीन है। साथ ही 13 5G बैंड देखने को मिल जाएंगे, IP52 की वाटर रेसिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिल जाएगी। बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन का लिस्टेड प्राइस है 41,000, मगर स्मार्टफोन का प्राइस अभी बढ़ा हुआ है। जनरली ये फोन हमें 36,000 के आसपास देखने को मिल जाता है। तो अगर स्मार्टफोन के साथ आपको जाना है तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। और फाइनली हम आ गए अपने लिस्ट के नंबर 1 पोजीशन के स्मार्टफोन पे। और ये जब लॉन्च हुआ था तब इसका प्राइस था 50,000, मगर करंटली हमें 35,000 के अंदर देखने को मिल रहा है। तो अगर आपको एक वैल्यू फ्लैगशिप चाहिए तो स्मार्टफोन के साथ आप आंख बंद करके जा सकते हैं। इस फोन में आपको 6.4 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसके डिस्प्ले में आपको वेरिएबल रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिलेगा और इसी वजह से इसका जो बैटरी कंजप्शन है वो थोड़ा ज्यादा है। बात करें परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको सैमसंग का ही एक्सिनोस 2100 चिपसेट देखने को मिल जाता है। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 7,53,000। तो परफॉर्मेंस के मामले में ऑल्दो ये कोई दिक्कत नहीं देगा, मगर इससे बेटर परफॉर्मेंस वाले स्मार्टफोन आपको इस लिस्ट में देखने को मिल जाएंगे। बात करें कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको 12 प्लस 8 प्लस 12 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इन दोनों से आप 4K वीडियो ले पाएंगे 60 FPS पे। 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलती है 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। तो फास्ट चार्जिंग के मामले में ये स्लो है। इस फोन को आपको 30 मिनट लगेंगे 50% चार्ज करने में। साथ ही स्मार्टफोन में आपको IP68 की वाटर रेसिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिल जाती है, जो कि जनरली आपको फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स में देखने को मिलती है। और फाइनली बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन को आप 35,000 में खरीद पाएंगे। तो ये थे 5 बेस्ट स्मार्टफोन 35,000 के प्राइस टैग पे। आप कौन से स्मार्टफोन के साथ जाओगे मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। साथ ही अगर आपको जानना है best smartphone under 40,000 के बारे में तो उस वीडियो को लिंक आपको इधर स्क्रीन में देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।